नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि HIMACHAL PRADESH की साप्ताहिक पत्रिका है। तो गिरिराज पत्रिका का मई महीने का हम पाँचवें नंबर का पार्ट जो है वो डिस्कस करेंगे। पाँचवें नंबर का पार्ट है तो हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी इस सप्ताह में जो है वो हिमाचल से रिलेटेड बने हैं उन सभी क्वेश्चंस को जो है वो डिस्कस करेंगे। अभी हिमाचल में एक इशू भी चला हुआ है एनपीए का, ये डॉक्टर्स का इशू है, ये है नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस जो दिए जाते हैं उनके बारे में, उसको हम लास्ट में जो है वो डिस्कस कर लेंगे, आपको थोड़ा सा लेटेस्ट जानकारी भी जो है वो मिल जाएगी। ठीक है, exam पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़रूरी नहीं है, परंतु जनरल अवेयरनेस के लिए सोसाइटी में आप रहते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए है। चलिए जी, पहले क्वेश्चन से जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या पूछा गया है, बोलते हैं recently who has been appointed as new chief justice of Himachal Pradesh high court. तो इस सप्ताह की गिरिराज पत्रिका में तो ये क्वेश्चन दिया नहीं गया था, क्योंकि अभी जो है वो उन्होंने शपथ ली है चीफ जस्टिस ने, तो हो सकता है अगले सप्ताह की गिरिराज पत्रिका में आ जाए। परंतु आपको पता है कि मैं जो है वो हर एक इस सप्ताह के सारे क्वेश्चन जो है वो कवर कर देता हूँ न्यूज़पेपर से भी, तो ये न्यूज़पेपर से जो है हमने डिराइव किया क्वेश्चन। तो इस HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के जो नए चीफ जस्टिस बने हैं वो बने हैं M S Ramachandra Rao. Option C जो है वो सही आंसर है। जस्टिस एम एस रामाचंद्रा राव जो है वो HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के जो है वो नए चीफ जस्टिस बने हैं। इससे पहले कौन थे? देखिए इससे पहले जो था वो त्रिलोक चौहान के पास जो था, जस्टिस त्रिलोक चौहान के पास जो था वो क्या था, एडिशनल चार्ज जो था वो दिया गया था। तो एडिशनल चार्ज उनके पास दिया गया था। अभी जो है वो जस्टिस एम एस रामाचंद्रा राव को जो है वो अपॉइंट कर दिया गया है। शपथ कौन दिलवाता है? तो शपथ जो है वो राज्यपाल दिलवाते हैं। राज्यपाल कौन है? राज्यपाल है शिव प्रताप शुक्ल। इनके द्वारा जो था वो शपथ समारोह जो था वो ऑर्गेनाइज करवाया गया, शपथ जो था वो इनके द्वारा दिलवाई गई। अगर हम बात करते हैं जस्टिस एम एस रामाचंद्रा राव की, तो इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था और ये जो है वो अलग अलग स्टेट के हाई कोर्ट जो में जो है वो रह चुके हैं। जैसे आंध्र प्रदेश में ये रह चुके हैं, तेलंगाना में ये रह चुके हैं, पंजाब हरियाणा जो हाई कोर्ट है वहाँ पर भी जो है ये न्यायाधीश जो है वो रह चुके हैं। तो ये है, अभी ये HIMACHAL PRADESH के जो है वो नए चीफ जस्टिस बने हैं हाई कोर्ट के, तो वो आपने ध्यान रखना है। अगर हम HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट की बात करते हैं तो HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट 1971 को, 25 फरवरी 1971 को जो था वो इसकी स्थापना जो था वो की गई थी। इसके पहले जो चीफ जस्टिस थे वो थे जस्टिस मिर्जा हिमदुल्ला बेग, उनका नाम भी आपने जो है वो ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं कि HIMACHAL PRADESH से जो है क्या कोई जज ऐसे भी रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर जो है वो सर्व कर चुके हैं, अपने सर्विसेज जो है दे चुके हैं, तो जस्टिस मेहर चंद महाजन जो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से हैं वो एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं HIMACHAL PRADESH से जिन्होंने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के पद पर जो है वो अपनी सेवाएँ जो है वो दी हैं। चलिए उनके बारे में भी हो गया। आपने हाई कोर्ट की बिल्डिंग का नाम भी ध्यान रखना है, इसका नाम है रेवेंसवुड बिल्डिंग, वो नाम भी जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो चलिए ये सारे क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं अब हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं, बोलते हैं what is the toll free number issued by Himachal Pradesh police for giving information about drug smugglers. तो बोलते हैं कि नशा तस्कर जो होते हैं उनकी सूचना देने के लिए HIMACHAL PRADESH पुलिस द्वारा जारी टोल फ्री नंबर क्या है। exam में अक्सर जो छोटे छोटे टोल फ्री नंबर होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं। अब टोल फ्री नंबर तो पूछे जाते हैं, हो सकता है नाम भी पूछा जाए ये क्वेश्चन exam में, परंतु वैसे भी जनरल अवेयरनेस के लिए इंपॉर्टेंट है। आप इस सोसाइटी का पार्ट हैं तो सोसाइटी में ज़रूर जो है वो पार्टिसिपेट करना भी चाहिए। अगर हम बात करें टोल फ्री नंबर की तो नशा ड्रग ट्रैफिकिंग जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है HIMACHAL PRADESH में, आए दिनों कोई ना कोई केस सुनने को मिल जाता है। HIMACHAL PRADESH पुलिस ने 1908, ऑप्शन सी सही आंसर है, 1908 ये नंबर जो है वो जारी किया है। ये टोल फ्री नंबर जो है वो है। एक आर्टिकल दिया गया था गिरिराज पत्रिका में जिसमें डिटेल में बात की गई थी, जानते हैं क्या क्या कहा गया था। HIMACHAL PRADESH सरकार ने जो है वो ड्रग फ्री ऐप भी जो है वो स्टार्ट किया है और प्रत्येक पुलिस स्टेशन पर जो है वो नशा निवारण समितियां जो है वो गठित की गई हैं, ये भी ध्यान रखिए। नशा तस्करों की सूचना देने के लिए HIMACHAL PRADESH पुलिस के द्वारा जो है वो 1908 टोल फ्री नंबर की सुविधा जो है वो जारी की गई है। नशा मुक्ति अभियान को जो है वो सशक्त बनाने के लिए पुलिस द्वारा स्कूल हो गए, कॉलेज हो गए, इन विद्या-, विद्यार्थियों को भी जो है वो इंक्लूड करने की कोशिश की जा रही है ताकि बच्चे अवेयर हों, जागरूक होंगे तो इस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं होंगी। इस तरह की एक्टिविटीज़ को जो है वो मिनिमाइज़ किया जा सकता है कैसे भी करके। शैक्षणिक संस्थान जो है वहाँ पर एंटी ड्रग क्लब बनाने की बात भी जो है वो कही गई है कि एंटी ड्रग क्लब जो है वो बनाए गए हैं। इनमें जो है वो क्या होता है, बच्चों को नशीले पदार्थों से दूर रहने की सलाह दी जाती है और दुष्प्रभाव जो है वो बताए जाते हैं। और इसके अलावा कोई टोल फ्री नंबर अगर HIMACHAL PRADESH का है तो वो आपने गुड़िया हेल्पलाइन नंबर भी ज़रूर सुना होगा। अब ये गुड़िया हेल्पलाइन नंबर क्या है, तो गुड़िया हेल्पलाइन नंबर है 1515, ये भी आपने ध्यान रखना है। 1515 जो है वो गुड़िया हेल्पलाइन नंबर है। अगर सरकार के द्वारा एक और नम-, कोई नंबर और चलाया गया है तो वो है होशियार सिंह हेल्पलाइन नंबर। ये जो होशियार सिंह हेल्पलाइन नंबर है ये है 1090, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। तो ये दो तीन नंबर हो गए जो पुलिस के द्वारा चलाए गए हैं। ये एक 1908, एक जो सरकार के द्वारा चलाया गया है गुड़िया हेल्पलाइन नंबर और दूसरा होशियार सिंह हेल्पलाइन नंबर। इन नंबरों को आप ज़रूर ध्यान रखें, ज़रूरी है exam पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं where is the international convention centre being setup. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH में पूछा जा रहा है कि इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है। देखो HIMACHAL PRADESH में बात कही गई है कि इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर जो है वो स्थापित किया जा रहा है और ये धर्मशाला में जो है वो किया जा रहा है। ऑप्शन बी सही आंसर है। अब देखो भूमि तो यानी कि बात तो इसकी बहुत पहले से चल रही है, जब जयराम सरकार हुआ करती थी तो उस टाइम से चल रही है, परंतु अभी क्या था, अभी जो है वो मुख्यमंत्री गए थे कांगड़ा के दौरे पर, तो उन्होंने जो था वो अलग-अलग बातें वहाँ पर बताई, अलग-अलग स्कीम्स के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया, अलग-अलग प्रोजेक्ट जो सरकार के चल रहे हैं वहाँ पर उन्होंने विजिट किया। तो इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर की बात की गई तभी ये न्यूज़ में आया। तो अभी ये बात कही गई कि धर्मशाला में जो है वो 130 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से जो है वो अन-, अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर जो है वो प्रस्तावित है।
और ये भी कहा गया कि ये जो है वो पर्यटन को बढ़ावा देगा और इसके लिए जो है वो दो दशमलव एक नौ हेक्टेयर भूमि जो है वो चिन्हित कर ली गई है। चलो ठीक है, ये तो कॉमन बातें कही गई इसके बारे में, इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर के बारे में, तो ये सब जो है वो आप यहाँ से ध्यान रखना। अभी और भी कांगड़ा दौरे से जो है वो क्वेश्चन निकल कर आएंगे तो उन सभी से और भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन में बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर बोला गया है कि Dhangwar milk processing plant is being constructed in which district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के किस जिले में धगवार दुग्ध प्रसंस्करण संयंत्र जो है वो निर्माण इसका किया जा रहा है। तो HIMACHAL PRADESH के कांगड़ा जिले में जो है वो इसका निर्माण किया जा रहा है। ऑप्शन सी सही आंसर है। कांगड़ा जिले में जो है वो दुग्ध प्रसंस्करण संयंत्र का निर्माण किया जा रहा है। अब इसके बारे में थोड़ा सा मैं डिटेल से आपको बताता हूँ। आंसर तो आप समझ गए होंगे कि कांगड़ा की मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि कांगड़ा का दौरा है तो उसी का ही ये आंसर होगा कांगड़ा। परंतु मुख्यमंत्री के द्वारा जब दौरा किया गया कांगड़ा का तो उनके द्वारा कहा गया कि 250 करोड़ रुपया जो है वो इन्वेस्ट किया जा रहा है धंगवार मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट के लिए। और ये इसके अलावा यहाँ पर बात की गई जब मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट है तो कऊ और जो बफेलो होती है उसका मिल्क जो है वो लेने की बात भी सरकार ने कही। सरकार ने कहा कि हमने एक योजना भी चलाई है जिस योजना का नाम है हिमगंगा योजना। तो ध्यान रखना है कि हिमगंगा योजना जो है वो दूध, दूध से रिलेटेड है और यहाँ पर जो है वो कोशिश की जा रही है कि मिल्क बेस्ड इकॉनमी को जो है वो डेवलप किया जाए, एनहांस किया जाए। ये जो मिल्क गंगा स्कीम है इसमें जो है वो क्या किया जाएगा, इसमें जो लोग पशु पालते हैं, जिन्होंने गाय भैंस पाल रखी है, उनको जो है वो दूध का बड़ा ही अच्छा प्राइस जो है वो मिलेगा। जो दूध की एक्चुअल कॉस्ट होती है उसको अच्छा प्राइस मिलेगा। और इन्होंने ये भी कहा यहाँ पर कि 500 करोड़ रुपया एलोकेट किया गया है हिमगंगा योजना के लिए और ये पायलट बेसिस पर अभी चलाई जा रही है ताकि जो मिल्क फार्मर हैं उनका जो है वो उनकी आय में जो है वो वृद्धि हो सके। तो हिमगंगा योजना ध्यान रखना है कि 500 करोड़ रुपया जो है वो इसके लिए प्रस्तावित है, पायलट बेसिस पर चलाई जा रही है, दूध से रिलेटेड ये योजना है। और साथ में ध्यान रखना है कि ये जो मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट है ये कहाँ पर जो है वो स्थापित किया गया है या फिर किया जा रहा है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं biodiversity park in Narwana is, is in which of the following district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि नरवाना में जो जैव विविधता पार्क है वो निम्नलिखित में से किस जिले में पड़ता है। तो नरवाना जैव विविधता पार्क जो है ये पड़ता है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, बिल्कुल सही बात है। अब डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है, जब exam में इंडिविजुअली इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए। आपने ध्यान रखना है कि इस जैव विविधता पार्क का ये जो बायोडाइवर्सिटी पार्क है इसका दौरा जो था वो मुख्यमंत्री के द्वारा जो था वो किया गया। चलो ठीक है, इसका दौरा मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया, अच्छी बात है, परंतु यहाँ से भी जो है वो कुछ पॉइंट आपने ध्यान रखने। HIMACHAL PRADESH का जो फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी पार्क है वो आपने ज़रूर ध्यान रखना है। तो वो एक करोड़ की अनुमानित लागत से जो है वो बनाया जाएगा, ये कहा गया था। और ये बल वैली जो है, बल वैली जंजैली वैली कह लीजिए, बल एरिया कह लीजिए जंजैली वैली का, मंडी डिस्ट्रिक्ट में जो है वो वहाँ पर निर्माण इसका किया जाएगा। या ये बात बहुत पहले कही गई थी या फिर कहिए कि अभी तक बन भी गया होगा। इस पार्क के आने से क्या होगा? इस पार्क के आने से जो है वो जो हिमालय हिमालय के हर्बल प्लांट्स होते हैं उनको जो है वो कंजर्व किया जा सकेगा। और साथ में ही रिसर्चर्स जो होते हैं, जो रिसर्च करते हैं इस फील्ड से रिलेटेड, वो अपना रिसर्च जो है वो यहाँ पर आकर डेप्थ में जो है वो कर सकते हैं। या फिर इस तरह से कहिए कि टूरिस्ट को भी बढ़ावा मिलेगा और हमारे जो हमारी जो हिमालयन हर्ब हैं वो भी जो है वो कंजर्व हो जाएंगी। तो ये है, तो दो क्वेश्चन यहाँ से बन गए। एक तो जो बल है जंजैली में जो है एक एक आप कहिए कि पहला हिमाचल का बायोडाइवर्सिटी पार्क आया था, एक वो हो गया। एक जो अभी मुख्यमंत्री के द्वारा जो था वो विजिट किया गया नरवाना डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा का, वो आपने ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन हो गए बायोडाइवर्सिटी पार्क से रिलेटेड। अच्छा, आपने ध्यान रखना है कि बल्क ड्रग पार्क बनाने की भी बात कही जाती है कि बल्क ड्रग पार्क जो है बन रहा है, तो वो कहाँ पर बन रहा है? वो डिस्ट्रिक्ट ऊना में जो है वो बन रहा है। डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा, डेफिनेटली यहाँ से श्योर है क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं under which scheme women of Lahaul Spiti will be given rupees one thousand five hundred per month. ये तो मैंने बहुत पहले आपको बता दिया था कि हिमाचल की लाहौल स्पीति की जो महिलाएं हैं उनको एक हज़ार पाँच सौ रुपया जो है वो प्रतिमाह दिया जाएगा। जब मुख्यमंत्री के द्वारा स्पीति वैली का दौरा जो था वो किया गया था, तो उस दौरान उनके द्वारा जो था ये बात कही गई थी। चलो अच्छी बात है, लाहौल स्पीति की महिलाओं को एक हज़ार पाँच सौ रुपया मिल रहा है। कौन सी ये महिलाएं हैं जिनको ये एक हज़ार पाँच सौ रुपया मिल जा रहा है, मिला दिया जाएगा? तो अठारह वर्ष से ऊपर की कोई भी महिला होगी उनको जो है ये दिया जाएगा। ठीक है, अच्छी बात है। योजना कौन सी है जी ये? ये योजना है इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना। ऑप्शन डी सही आंसर हो गया। इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना जो है ये है। अब योजना का नाम भी आपको पता चल गया। चलो आपने ये ध्यान रखना है, यहाँ से जो फैक्ट है, एक तो काजा में इन्होंने ये कहा था, तो स्पीति वैली की महिलाओं को, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट की महिलाओं को जो है ये पैसे जो हैं वो दिए जाएंगे, पर मंथ एक हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा। पहला कॉन्सेप्ट ये क्लियर हो गया। कौन सा आयु वर्ग इसमें रखा गया है, तो अठारह वर्ष के ऊपर ऊपर की जो महिलाएं हैं उनको दिया जाएगा। तो ये भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया कि अठारह वर्ष से ऊपर की महिलाओं को दिया जाएगा। तीसरा कि इस स्कीम का नाम क्या है, इस स्कीम का नाम है इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना। तो ये आपने ध्यान रखना है। ये सारे फैक्ट आपने जान लिए। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट स्कीम से रिलेटेड है। बोला गया है which scheme has been recently approved by state cabinet to encourage the use of electricity vehicle. तो बोलते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी वाहन जो है उनकी, उनको उपयोग में लाने के लिए, उनको प्रोत्साहित करने के लिए जो है कि लोग इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें, तो मंत्रिमंडल के द्वारा जो है वो एक योजना को स्वीकृति दी गई है।
उस योजना का नाम बताना है। लास्ट टाइम भी हमने ये योजना डिस्कस की थी कि ये योजना है राजीव गांधी स्वरोजगार योजना, ऑप्शन बी सही आंसर है। ये जो राजीव गांधी स्वरोजगार योजना है, इस योजना के तहत ये बात कही गई है कि जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल है ना, उनके लिए सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। किस तरह से सब्सिडी दी जाएगी, कितनी सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। ध्यान रखना है कि सरकार ने अभी हाल फिलहाल में कैबिनेट में तो बात कही कह दी गई थी, परंतु सरकार ने अभी हाल फिलहाल में कैबिनेट मंत्रिमंडल के द्वारा जो है वो राजीव गांधी स्वरोजगार योजना 2023 को मंजूरी दी है। इसमें जो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक टैक्सी अगर आप खरीदते हैं, इलेक्ट्रॉनिक ट्रक अगर आप खरीदते हैं, इलेक्ट्रॉनिक बस अगर आप खरीदते हैं, तो आपको जो है वो सब्सिडी दी जाएगी 50 प्रतिशत सब्सिडी। कितनी? 50 परसेंट सब्सिडी जो है वो सरकार यहाँ पर देगी। HIMACHAL PRADESH को 2026 तक जो है वो ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का टारगेट जो है वो रखा गया है, वो भी आपने ध्यान रखना है। तो उसी की ओर जो है ये कदम भी है एक। अगर हम बात कर रहे हैं ना सब्सिडीज़ की, तो सब्सिडी एक और मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि वो गिरिराज पत्रिका में इस बार फिर से कवर की गई थी। पहले हमने बहुत बार वो पढ़ पढ़ ली है, वो भी सौर एनर्जी से रिलेटेड ही है। जितनी बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएंगी, भूलेंगी नहीं। तो कहा जाता है सरकार ने टारगेट रखा है कि इस वर्ष जो है वो 500 मेगावाट ऊर्जा जो है वो सौर ऊर्जा जो है हम प्रोड्यूस करेंगे, ये टारगेट रखा गया है। सरकार ने जो है वो 250 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक की सौर परियोजनाएं जो है उनको स्थापित अगर कोई युवा करता है तो उनको 40 प्रतिशत सब्सिडी जो है वो दी जाएगी, 40 परसेंट सब्सिडी जो है वो वहाँ पर भी सरकार देने की बात कहती है। तो ये ध्यान रखना है, 250 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक की परियोजना अगर कोई स्थापित जो है वो करता है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए ये आपने बेसिक सी टर्म जो है वो जान ली। यहीं पर जो था वो बात की गई थी मनरेगा की दिहाड़ी की। तो मनरेगा की दिहाड़ी आपको जनरल साइंस में पता होनी चाहिए, exam में पूछी जा सकती है। तो दो सौ चालीस रुपया, दो सौ चालीस रुपया जो है वो मनरेगा दिहाड़ी जो है वो दी जाती है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी इसमें अट्ठाईस रुपये की बढ़ोतरी की गई है, तो ये दो सौ चालीस रुपया जो है वो हो गई है। चलिए ये हो गया क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Himachal Pradesh state electricity board limited was set up in which year. तो बोलते हैं कि Himachal Pradesh state electricity board limited जो है वो किस वर्ष जो था वो स्थापित किया गया था। क्यों ये क्वेश्चन गिरिराज पत्रिका से बन रहा है? देखिए अभी सरकार ने ये अनाउंस कर दिया कि जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के कर्मचारी हैं उनको भी जो है वो ओपीएस का फ़ायदा जो है वो दिया जाएगा, उनको भी जो है वो पुरानी पेंशन दी जाएगी। तो ये 6500 जो है वो एम्प्लॉय हैं जिनको यहाँ से फ़ायदा मिलेगा। एक्चुअली में था क्या था इस तरह से कि बाकी सभी को तो पेंशन का प्रोविज़न, ओल्ड पेंशन का प्रोविज़न जो है वो दे दिया, परंतु ओपीएस, ओपीएस में जो है ये इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के कर्मचारी रह गए। तो इन्होंने फिर कहा कि हमें भी देनी चाहिए, तो उसके बाद इनको दे, उसको अनाउंस किया गया कि उनको भी आपको भी दे देंगे, चिंता मत करो।
अब इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड 1971 में जो था वो स्थापित किया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है। अब देखो कोई भी एम्प्लॉयज़ कोई भी एम्प्लॉयज़ जब भर्ती होता है तो वो गवर्नमेंट सर्विसेज के तहत आता है, जैसे टीचर हो गए आपके, एचएस हो गए, एनटी हो गए, एलाइड में आते हैं, तो ये सारे के सारे गवर्नमेंट सर्विसेज में चले जाएंगे। परंतु कुछ एक पोस्टें ऐसी निकलती हैं जो बोर्ड में निकलती हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में जो है वो पोस्टें निकल जाएंगी। जैसे तो अब इलेक्ट्रिसिटी अपने आप में एक बोर्ड है, तो यहाँ पर ये अपनी रिक्रूटमेंट करते हैं ये, और फिर इनके पास अपना एक बजट आ जाता है जिसके हिसाब से ये चलते हैं। तो ये एक तरह से उन सर्विसेज में नहीं आए जिनमें टीचर आए, तो इसलिए जो है वो इनको पेंशन से वंचित रखा गया पहले, परंतु अब इनको भी इंक्लूड कर दिया गया है। तो ये भी आफ्टर ऑल चाहे ये बोर्ड के एम्प्लॉय हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के, परंतु हैं तो फिर भी सरकारी सर्विसेज में ही, गवर्नमेंट सर्विसेज में ही, तो इनको भी फ़ायदा फिर दे दिया गया। तो इसलिए ये स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड लिमिटेड जो था वो चर्चा में आया, तो यहाँ से हमने ये क्वेश्चन कवर कर लिया। 1971 में ही आपका HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट ये भी जो था वो स्थापित किया गया था। 1971 में ही जो था वो HIMACHAL PRADESH का गठन भी जो था वो किया गया था। आपने साथ में ध्यान रखना है कि HIMACHAL PRADESH 18वें नंबर का राज्य जो था वो बना था जब HIMACHAL PRADESH का गठन 1971 में किया गया था। और Himachal Pradesh public service commission जिसके exam की आप तैयारी कर रहे हैं वो भी 1971 में ही जो था वो शिमला में स्थापित किया गया था। तो ये सारा आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं what is the estimated growth rate of economy of Himachal Pradesh during 2022-2023। तो बोलते हैं कि 2022-23 के दौरान HIMACHAL PRADESH की जो अर्थव्यवस्था है उसकी अनुमानित विकास दर जो है वो कितनी रहेगी। तो बजट के अलग अलग कॉन्सेप्ट जो है वो गिरिराज पत्रिका में डिस्कस किए गए थे, तो मैंने एक अलग सा क्वेश्चन आपके लिए कवर किया जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है exam पॉइंट ऑफ व्यू से, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो अनुमानित जो विकास दर है HIMACHAL PRADESH की वो है 6.4%, ऑप्शन सी जो है वो आपने ध्यान रखना है। इतना ही यहाँ से ध्यान रखिए, ज़्यादा कंफ्यूज मत होना। 6.4% जो है वो HIMACHAL PRADESH की ग्रोथ रेट है, अनुमानित है 2022-23 की, इस बार के बजट के अनुसार जो है ये है, तो इतना आप ज़रूर ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं Indira Gandhi medical college Shimla was renamed in which year. मैंने कहा था ना कि हम एनपीए की बात करेंगे, जो नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस जो है वो दिया जाता है, ये डॉक्टर्स को ही सिर्फ और सिर्फ दिया जाता है, इसको लेकर अभी विवाद बना हुआ है। तो वहीं से जो है एनपीए जो है एक आता है डॉक्टर से निकलकर। और दूसरा आपने ध्यान रखना है कि आईजीएमसी की बात की गई थी गिरिराज पत्रिका में कि आईजीएमसी में जो है वो विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सुविधाएं जो हैं वो दी जाएंगी, लोगों को दिक्कत ना हो, ये ध्यान जो है वो रखा जाएगा, और भी अलग अलग बातें कही गई थी फैसिलिटीज़ को लेकर जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी नहीं है। ये आईजीएमसी का नाम कब पड़ा था? आईजीएमसी का नाम 1984 में पड़ा था। ऑप्शन बी सही आंसर है। मैंने ये नहीं कहा कि इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका नाम कब पड़ा था। अब इसका नाम पड़ा था 1984 में। इसकी पूरी हिस्ट्री आप जानेंगे ना तो आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। HIMACHAL PRADESH मेडिकल कॉलेज पहले हुआ करता था शिमला में, एचपीएमसी उसको कहते थे, HIMACHAL PRADESH मेडिकल कॉलेज। इसकी स्थापना कर दी गई 1966 में। 1966 में इसकी स्थापना कर दी गई। अब इस HIMACHAL PRADESH मेडिकल कॉलेज को जो था वो नाम दे दिया गया इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज का। तो इसको रीनेम किया गया 1984 में। आईजीएमसी के नाम से जो है उसको एब्रीवेट किया जाता है, IGMC Indira Gandhi medical college, Indira Gandhi government medical college इसको कहते हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है कि वैसे तो कॉलेज जो था HIMACHAL PRADESH मेडिकल कॉलेज ये 1966 में स्थापित किया गया, परंतु ये जो ये जो HIMACHAL PRADESH मेडिकल कॉलेज का नाम आईजीएमसी रखा गया ये 1984 में रखा गया। शिमला में जो है ये स्थित है। तो ये भी आपने जान लिया। साथ में ही हम डिस्कस कर लेते हैं एनपीए के बारे में। एनपीए होता है नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस। डॉक्टर्स को जो है वो एनपीए दिया जाता है, सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर्स को। जो डॉक्टर हैं चाहे वो अलग अलग हैं, आयुष में आ जाते हैं या फिर एनिमल हस्बेंड्री में आ जाते हैं, उनको एनपीए दिया जाता है। अब सरकार ने क्या कहा कि जो नई अपॉइंटमेंट्स होंगी उनको एनपीए नहीं दिया जाएगा, परंतु पता तो चले ना कि ये एनपीए है क्या। N stand for non, P stand for practising और ए स्टैंड फॉर अलाउंस। मतलब डॉक्टर्स को ये कहा जाता है, जो गवर्नमेंट डॉक्टर होते हैं, कि आप प्राइवेट प्रैक्टिस मत कीजिए बाहर जाकर, उसके लिए हम आपको अलाउंस जो है वो अलग से देंगे। तो डॉक्टर्स को अलग से जो है वो अलाउंस दिया जाता है, भत्ता दिया जाता है कि वो बाहर जाकर जो है वो प्रैक्टिस ना करें। अब बात क्या हुई, बात इस तरह से हुई कि जो सरकार कहती है कि भाई हमारे पास इतना बजट है नहीं कि हम पैसा पूरा पुगा सकें सभी को, और सरकार जो है वो पंजाब और तेलंगाना की लाइंस को फॉलो करते हुए सरकार ने कहा कि अब जो नई भर्तियां होंगी हम क्या करेंगे, उनको एनपीए नहीं देंगे, पुरानी भर्तियों को मिलते रहेंगे एज सच उनको मिलते रहेंगे। परंतु यहाँ से एक और दिक्कत आ गई। अब जो नए डॉक्टर लगेंगे वो कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, फिर exam क्वालिफाई करते हैं, तो हमें एनपीए मिलना चाहिए, अदरवाइज़ हम जो है वो स्ट्राइक कर देंगे। तो आपने सुना होगा कि डॉक्टर्स ने पेन डाउन जो है वो कर दिया है। पेन डाउन उन्होंने कर दिया है कि ए, कुछ टाइम तक वो काम नहीं करेंगे, फिर उसके बाद काम स्टार्ट कर देंगे दिन में। तो इस तरह से उन्होंने रखा है। तो इसी एनपीए को लेकर ये रखा है। अब आपको पता चल गया ना, डॉक्टर की सैलरी होती है, सैलरी तो होती ही होती है, उसके अलावा कुछ एक परसेंट उनको एनपीए मिलता है। एन एनपीए के ऊपर उनको डीए भी मिलता है, डियरनेस अलाउंस भी मिलता है। तो उस तरह से मतलब काफ़ी अच्छा खासा फ़ायदा जो है वो उनको जो है वो यहाँ से होता है। तो इसलिए जो है ये लोग कहते हैं कि हमें तो एनपीए दिया जाना चाहिए। अब सरकार कहती है कि हम नहीं देंगे। तो उसी को लेकर चर्चा परिचर्चा चली थी। नए प्रशिक्षु जो हैं वो इसका विरोध, इसका जो है वो मांग कर रहे हैं कि हमें दिया जाना चाहिए, और बाकी डॉक्टर भी जो हैं वो इनकी सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसलिए ये एनपीए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया। होपफुली कि आपके सारे कॉन्सेप्ट एनपीए के बारे में जो है वो क्लियर हो गए होंगे। बड़ी ही बेसिक टर्म थी जो हिमाचल में आजकल चली हुई थी। इस वीडियो की पीडीएफ मैं आपको TELEGRAM पर ज़रूर प्रोवाइड करवाऊंगा।
क्वेश्चन देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बोलते हैं who introduced tea plant in Kangra valley around 1849। तो बोलते हैं कि 1849 के आसपास कांगड़ा घाटी में जो था वो चाय की खेती किसने स्टार्ट की थी। लास्ट टाइम हमने गिरिराज पत्रिका में डिटेल से इस क्वेश्चन का आंसर जाना था, डिटेल से जो था वो हमने यहाँ पर पढ़ा था। तो अब जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि चाय का, कांगड़ा वैली में जो था वो चाय की खेती किसने स्टार्ट की थी। TELEGRAM पर किस तरह से ज्वाइन करना है, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना है, TELEGRAM चैनल भी मिल जाएगा। वहाँ पर पीडीएफ मैं डेफिनेटली प्रोवाइड करवा दूंगा। शायद इस वीडियो की पीडीएफ अभी तक सेंड नहीं की थी, परंतु दोनों वीडियो की कंपाइल करके एक साथ ही सेंड कर दूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.